Welcome to my YouTube channel tarun diary. आज का जो हमारा ब्लॉग है वो बहुत ही स्पेशल होने वाला है क्योंकि वो मैं अपने गांव के ऊपर बनाने जा रहा हूँ। आज कुछ ऐसी सिचुएशन आ गई है, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि लॉकडाउन हो गया है, तो मतलब एक टाइम ऐसा आ गया था कि दो तीन साल पहले कि सभी जो गांव के लोग थे वो मतलब अपनी ग्रामीण परंपरा, वेशभूषा, जो भी हमारा कल्चर था उसे सब छोड़कर वो शहरों की तरफ जा रहे थे। लेकिन अब आज की सिचुएशन कुछ ऐसी आ गई है कि सारे शहर वाले जो है गांव की तरफ आ रहे हैं। गांव का जो प्योर खाना होता है, प्योर वेजिटेबल्स होती हैं, मतलब यहाँ पे कुछ मिलावट नहीं होती हैं। तो वैसा ही हमारा भी गांव है जो शहरों की भीड़ भाड़ से दूर एक शांत सी जगह पे बसा हुआ है। हमारे यहाँ पर काफ़ी प्रकार के पेड़ पौधे पाए जाते हैं, फ्रूट्स पाए जाते हैं और हमारे अपने किचन गार्डन में हम जो है फ़िलहाल सारी सब्जियाँ जो है उगाते हैं जो कि बिल्कुल प्योर है, मतलब मिलावट नहीं है उसमें कुछ भी। और रही बात जो तेल होता है, घी होता है, वो भी हमारा अपना होता है क्योंकि हमने हम काफ़ी पशु पाले होते हैं, हमारे पास गाय होती है, भेड़, बकरियाँ, बैल हमारे पास सब पाले होते हैं। ये मैं और ये मेरा भाई शुभम, बातें हमने बहुत कर ली, अब आओ हम आपको अपने गांव की सैर करवाते हैं, तो वीडियो ज़रूर देखिएगा। और
चलो अब हम आपको अपने Gaoo ki सैर कराते हैं और वीडियो अच्छी लगी तो लाइक, सब्सक्राइब और कमेंट जरूर कर देना।
तो ये देखिए हमारा गांव, ये हमारा गांव है जो चंबा डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है। चंबा से 25 किलोमीटर की दूरी पर है ये हमारा गांव है। छोटा सा गांव है, यहाँ पर हार्डली नौ फैमिलियाँ रहती हैं और पचास और साठ के आसपास यहाँ की जो है जनसंख्या है वो। ये देखिए आज तो कितना सुंदर वेदर हो गया है। ये हमारा पूरा गांव है, यहाँ से दिख रहा है। तो ये हमारे गांव का बस स्टैंड है, छोटा सा बस स्टैंड है ये, और मतलब लिंक रोड आती है हमारे यहाँ को, तो वहाँ से ये होगा एक कर किलोमीटर। और बस स्टैंड से यहाँ का व्यू आप देख लीजिए, ये शुभम दिखा रहा है। ये हमारे बस स्टैंड से ऐसा व्यू दिखता है, ये चारों तरफ गांव गांव गांव, पहाड़ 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 हैं, ये देख लो। और ये हमारा <laughs> गांव और बस स्टैंड हमारा। अब एंट्री करते हैं गांव के अंदर। ये देखो, ये हमारे गांव का रास्ता है और ये हमारा कोको है, ये भौंक रहा है हमें, ये देखो कैसे भौंक रहा है। ये हमारा गांव। वहाँ पे आप देख रहे हो ये पशु चर रहे हैं हमारे, अभी चरने के लिए छोड़े हुए हैं। और ये जो होती है इसको हम बोलते हैं पहाड़ी में गुआड़, मतलब हमारे पशुओं को हम यहाँ पे रखते हैं। तो ये देखो ये कुछ ऐसी दिखती है। और ये देखो हमारा गांव, मतलब यहाँ पे ये हमारा किचन गार्डन है। हमारे यहाँ जो घर होते हैं इस टाइप के होते हैं, मतलब ये भी घास रखने के लिए होता है। ये देखो, ये देख लो, ये हम अपने गांव के ऊपर ऊपर जा रहे हैं अभी। तो ये देखो कितना सुंदर लग रहा है यहाँ से सब कुछ। और ये शुभम, ये देखो गाँव की दूसरी तरफ, बस स्टैंड की दूसरी तरफ से कुछ ऐसा व्यू है। देखो कितना सुंदर है। ये सारे पेड़ लगे हुए हैं पलम के, खुमानी के। ये आपको मैं दूसरे ब्लॉग में दिखाऊंगा कि हमारे यहाँ कौन कौन से पेड़ होते हैं, क्या क्या होता है। और वो जो जगह दिख रही है आपको, ये पांगी है, मतलब बहुत सुंदर जगह है। ये बारह महीने यहाँ पे बर्फ़ रहती है। अभी तो थोड़े बादल आ गए हुए हैं, बट ये देख लो,
ये हमारे गांव के खेत है और अभी जो फसल बोई है वो गेहूं की है और सरसों और जौ को काट लिया है और मक्का भी बोनी है।
ये देख लो, ये दूर दूर तक हमारे खेत हैं। और अभी ये नीचे गेहूं की लगी हुई है फसल। और ये अभी हमने मक्की बोनी है, यहाँ पे सरसों लगाया था वो हमने निकाल लिया है। बाकी वो नीचे हमारे बगीचे वगैरह हैं, इसमें अखरोट भी होते हैं, सेब भी होते हैं, मतलब सारे फ्रूट्स हैं। वो सब मैं आपको फिर किसी दिन अलग से ब्लॉग में दिखाऊंगा कि मतलब क्या क्या हमारे यहाँ फ्रूट होते हैं। आप ये जो देख रहे हो इसको हम बोलते हैं बैख बोलते हैं पहाड़ी भाषा में। जैसे हम लोग को मतलब धूप वगैरह सेकने के लिए होता है आंगन, वैसे ये होती है पशुओं को, तो पशुओं को इनके साथ जो है हम बांधते हैं। ये देख लो, ये गौशाला आ गई, हम जिसको ग्वाड़ बोलते हैं, और ये बाहर उनके लिए बरामदा टाइप का होता है, बैख बोलते हैं। अब हम आपको अपने गांव की सबसे जो स्पेशल जगह है वो दिखाने के लिए जा रहे हैं, वो आपको बहुत अच्छी लगेगी। हमारे दिन की शुरुआत और दिन का एंड जो है मतलब वहीं से होता है। तो चलो हमारे साथ चलो। ये हमारा टेंपल है माता रानी का, हमारे मंदिर के ऊपर है। यहाँ पर हम डेली आते हैं मतलब। तो आप लोगों को भी मैं दर्शन करवा देता हूँ। शुभम ने दरवाज़ा खोल दिया है। ये देखो, ये काली माता का मंदिर है। काली माता आप सभी को आशीर्वाद देंगे। यहाँ से ये देखो हमारा पूरा गांव दिखता है। ये देखो, ये पूरा गांव यहाँ से दिख रहा है। ये देख लो, ये हमारे किचन गार्डन वगैरह है। ये मैं और शुभम की परछाई आ रही है नीचे। ये देखो, ये हमारा घर है वहाँ पे। I hope आपको हमारा वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर देना और कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको हमारे गांव में क्या सबसे अच्छा लगा।
तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर देना। कमेंट।